बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। आज के सियासी मंजरनामे से पांच बड़ी डेवलपमेंट है, ना सिर्फ Pakistan से बल्कि अमेरिका से भी कुछ अहम रिसेंट डेवलपमेंट हो रही हैं जिन्हें Pakistan के टेलीविज़न पर बराह रास्त नशर किया जा रहा है। एक तरफ Imran Khan के cypher केस की समाअत अपने हतमी मरहले की जानिब बढ़ रही है, आज भी समाअत हुई, उसका अहवाल भी आपको बताना है। और उसी से जुड़ा एक मामला यानी cypher के मंजरनामे से जुड़ा एक मरकज़ी किरदार Donald Lu, अब से कुछ देर पहले Pakistan के तमाम टीवी चैनल्स पर आपने बराह रास्त देखा होगा या नहीं देखा तो सोशल मीडिया पर देख लेंगे, क्योंकि वो भी Pakistan की सियासी सूरत हाल के हवाले से अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में अपनी गवाही देते हुए नज़र आए कि Pakistan के इंतखाबात किस कदर शफाफ थे, बेज़ाब्तगियाँ हुई, कहाँ पर हुई, कैसे हुई, क्या उन्होंने मज़ीद कहा, वो सारी सिचुएशन भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी तरफ इन्हीं इंतखाबी धांधलियों के मामले को लेकर Imran Khan एक बार फिर आज सुप्रीम कोर्ट रजू कर चुके हैं। बानी पीटीआई चेयरमैन की इमा पर या उनके कहने पर उनकी लीगल टीम पहुंच चुकी है सुप्रीम कोर्ट में और जुडिशल कमीशन बनाकर इंतखाबी धांधली की तहकीकात का मुतालबा किया गया है। और जब तक ये ऑडिट मुकम्मल नहीं हो जाता, मरकज़ और सूबों की जो हुकूमतें हैं उनकी तश्कील को रोका जाए, ऐसा मुतालबा किया गया Imran Khan की जानिब से। फर्दर क्या डिटेल्स हैं वो भी आपको बतानी है, लेकिन उससे पहले एक लेटेस्ट अपडेट अब से कुछ देर पहले आई, वो है हम्माद अज़हर की जानिब से, जो पीटीआई के एक स्टालवर्ट हैं, Imran Khan के एक अहम प्लेयर भी समझे जाते हैं, पीटीआई पंजाब के प्रेसिडेंट भी हैं, जनरल सेक्रेटरी भी हैं। उन्होंने अपने ओहदे छोड़ दिए हैं और अपने ओहदों से रिज़ाइन कर दिया है। उनके ऊपर कोई 42 के करीब दहशत गर्दी के मुकदमात और मुख्तलिफ़ मुकदमात इस वक्त हैं। वो रूपोश भी रहे बड़े अरसे से, अभी तक मंज़र आम पे नहीं आ सके। इंतखाबात में हिस्सा लेने की कोशिश की, वो नहीं हो सका, और टीवी के ऊपर आने पर पाबंदी, बहुत सारे और मामला था, तो वो उन्होंने एक ख़त जो है वो सेक्रेटरी जनरल के नाम लिख दिया है, उमर अयूब साहब के नाम भी और बैरिस्टर गौहर के नाम भी, और कहा है कि वो अपने तमाम पार्टी ओहदे छोड़ रहे हैं, वो सिर्फ एक कारकुन के तौर पर पार्टी के साथ रहेंगे। और बाकी जिस तरह से उन्होंने ये लेटर ड्राफ्ट किया है उसको देखते हुए लग रहा है कि शायद कहीं दिल बर्दाश्ता होकर ये फ़ैसला किया गया है, क्योंकि उनको बिल्कुल स्पेस नहीं मिल रही। बाकी बहुत सारे लोगों को अच्छी खासी स्पेस मिल चुकी, आ, कुछ लोग बैरून मुल्क जाके आ, कर रहे हैं मामलात को, कुछ यहाँ पे रह के भी मंज़र आम पे आ चुके, लेकिन उनके लिए आसानी नहीं है। तो शायद इसलिए एट the end आके उन्होंने डिसीजन लिया। बहरहाल वो फाइनल तो वही बता सकते हैं, लेकिन ये एक मेजर सेटबैक ज़रूर रहेगा Pakistan तहरीक इंसाफ के लिए। अब आ जाइए Donald Lu के ऊपर, और फिर बल्कि पहले Imran Khan की जो आज की cypher की कार्रवाई रही उसका मुख्तसर सा अहवाल आपको बता देता हूँ। आज भी Imran Khan के cypher केस की जो अपील है उसकी समाअत हुई और अब अदालत ने ये डिसीजन लिया है कि पीर के रोज़ से रोज़ाना की बुनियाद पर ये अपील Imran Khan की सुनी जाएगी। और आज के दिन जो हुआ, मुख्तसर अहवाल ये है कि वो सरकारी वकला जिन्हें सज़ा सुनाने वाले जज साहब ने अपने तौर पे जल्दी से अपॉइंट कर दिया था कि Imran Khan के डिफेंस काउंसिल मुकर्रर कर दिए गए, उनकी तैनाती का तरीक़ाकार क्या था, ईमेल किसने की एडवोकेट जनरल पंजाब को, अगर वो की गई तो उसमें क्या लिखा गया था, उसका मतन मंगवाया गया है और फिर उन सरकारी वकला का अदियाला जेल में आने जाने का सारा रिकॉर्ड, वो कब कब जा रहे थे, क्या स्टेट काउंसिल मुकर्रर होने से पहले भी वो अडियाला जेल जा रहे थे इन समातों को विटनेस करने, या क्या सूरत हाल थी, तो उनका पूरा रिकॉर्ड जो है तेईस अक्टूबर से लेके, यानी जब ये ट्रायल शुरू हुआ और तीस जनवरी तक जब सज़ा सुनाई गई, इस दौरान स्टेट काउंसिल का क्या किरदार रहा, क्या उनकी काबिलियत थी, किस बेस पे उनको लाया गया, ये सारा जानने के लिए अदालत ने सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल से रिकॉर्ड तलब किया है और साथ ही आईजी इस्लामाबाद को भी कहा है कि वो मुआवनत करेंगे। तो अब पीर के रोज़ से रोज़ाना की बुनियाद पर यह समाअत शुरू होगी। Pakistan तहरीक इंसाफ की लीगल टीम ने सख्त स्टैंड लिया है कि किसी सूरत ये केस रिमांड बैक नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि तीन बार ये ट्रायल अगर गलत हुआ है तो चौथी बार भी वापस ट्रायल शुरू कर दिया जाए, तो ये प्रोसिक्यूशन की जो गलतियाँ हैं ट्रायल को करने में उसका खमियाजा मुलज़म को नहीं भुगतना चाहिए, यानी Imran Khan के ऊपर नहीं आना चाहिए कि वो एक लंबे अरसे तक जेल में सिर्फ इसलिए से रहें कि जो प्रोसिक्यूशन है वो अपना केस ठीक से नहीं हैंडल कर सकी या लवाजमात पूरे नहीं कर सकी। तो तीन मौके दे दिए, ये बहुत है, अब चौथा मौका नहीं होना चाहिए, यानी रिमांड बैक नहीं होना चाहिए, इस केस से Imran Khan को बरी किया जाना चाहिए। ये पीटीआई के वकला का मुतालबा है। मैं कहीं पर देख रहा था पीटीआई के कुछ लोग शायद ये समझ रहे हैं कि पीटीआई की लीगल टीम रिमांड बैक करवाना चाहती है, ये केस दोबारा से ट्रायल पर ले जाना चाहती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर ये वापस ट्रायल पर जाता है that means के ये Imran Khan के ऊपर सारा बोझ आ जाएगा इस ट्रायल की खामियों का, जो कि उनकी वजह से नहीं हुआ, सरकारी वकला की वजह से हुआ या प्रोसिक्यूशन जो सरकारी टीम है उनकी जल्दबाजी की वजह से हुआ, तो उसका खमियाजा Imran Khan को नहीं भुगतना चाहिए। एक बार, दो बार, तीन बार वो ऑलरेडी भुगत चुके, चौथी बार नहीं। तो ये आज की अपडेट थी। अब आ जाइए ज़रा लेटेस्ट डेवलपमेंट। फिर मैंने बल्कि आपको बताना है Imran Khan आज फिर दो केसेस में बरी हो चुके। अली अमीन गंडापुर के हवाले से भी लेटेस्ट अपडेट है, लेकिन ज़रा सा आ जाइए Donald Lu के ऊपर थोड़ी सी बात करनी है। Donald Lu के बारे में आप सब लोगों को पता है, एक मरकज़ी किरदार है जिनका Imran Khan बार बार नाम लेते रहे साइफर केस में। तो वो जनूबी एशिया या सेंट्रल एशिया के नायब वज़ीर ख़ारजा के तौर पर अमेरिका में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो आज उनको अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में बुलाया गया था। वहाँ पे जो लोग थे नुमाइंदगान, अमरीकी नुमाइंदगान, उन्होंने Donald Lu से मुख्तलिफ़ सवालात किए, ख़ास तौर पर Pakistan के सियासी मंजरनामे के हवाले से और Pakistan के इंतखाबात के हवाले से। तो आगाज़ में Donald Lu ने अपनी सफाई पेश की। जब एक क्वेश्चन उनसे हुआ साइफ़र के हवाले से, मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से, तो उन्होंने उसको एक बार फिर से मुस्तरद किया और कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, ये साजिश वाला जो बयानिया है वो गलत है। लेकिन जब वो ये कह रहे थे कि कोई साजिश नहीं हुई और मैंने Imran Khan की हुकूमत गिराने के लिए कोई इस तरह साइफ़र वाला धमकी वाला चैप्टर नहीं किया तो पीछे से आवाज़ें आ रही थी लॉयर लॉयर की, यानी झूठा है ये शख्स, झूठा है। तो फिर बाद में टीवी पर दिखाया गया कि वो जो लोग नारेबाजी कर रहे थे या इस तरह जुमले कस रहे थे तो उनको फिर बाहर भी निकाला गया, यानी वो इंटरप्ट कर रहे थे Donald Lu को जब वो अपनी सफाई पेश कर रहे थे। खैर, Pakistan के इंतखाबात के मामले पर Donald Lu ने कुछ बातें की हैं जो आपको टेलीविज़न पर हेडलाइंस में भी नज़र आ जाएंगी। उन्हें पाकिस्तानी मीडिया ने बराह रास्त ब्रॉडकास्ट भी कर दिया है। और Donald Lu ये कहते हैं कि इंतखाबी अमल में बेज़ाब्तियाँ हुई हैं, ये साफ़ शफाफ इंतखाबी अमल नहीं था जिसके ऊपर तशवीश है। उन्होंने वो सारे वाक़यात जिनके बारे में Imran Khan मुसलसल जिक्र जिक्र करते आ रहे हैं कि उनकी पार्टी के साथ क्या हुआ, उनके लोगों के साथ क्या हुआ, उनकी पार्टी को इंतखाबी अमल में हिस्सा नहीं लेने दिया गया, रैलियाँ नहीं निकालने दी गई, जो कुछ भी उन्होंने कहा वो as it is Donald Lu कहते नज़र आए कि ये हुआ है। वो कहते हैं कि मैंने बड़े करीब से इन हालात का मुशाहिदा किया है और इन हालात के मुशाहिदे पे मैं बता सकता हूँ कि Pakistan का इंतखाबी अमल उसमें बेज़ाब्तियाँ हुई हैं। पार्टी के जो एक पार्टी के सियासी लोगों को इंतखाबी अमल में हिस्सा नहीं लेने दिया गया, उनको कागजात नामज़दगी जमा नहीं कराने दिए गए, रैलियाँ नहीं निकालने दी गई, एक सियासी जमात को जलसे जुलूसों की इजाज़त नहीं थी, इजहार राय की आज़ादी के ऊपर पाबंदियाँ लगाई गई, सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हुआ वो बताया। फिर इंटरनेट की बंदिश का जो मामला था वो भी उन्होंने अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के सामने रखा कि ये सारा कुछ हुआ। बट एट the end वो ये भी तस्लीम करते हैं कि जितनी बड़ी तादाद में अवाम ने निकल कर वोट डाला, ये भी शायद एक रिकॉर्ड है Pakistan में कि इतनी पाबंदियों के बावजूद या ऐसे एनवायरनमेंट के बावजूद Pakistan की आवाम वोट डालने बाहर निकली है। तो वो आपके जज्बे को भी अप्रिशिएट कर रहे हैं और मान रहे हैं, अप्रिशिएट करें ना करें मजबूरन ही सही, लेकिन उन्हें मानना पड़ रहा है कि Pakistan की आवाम ने अगेंस्ट ऑल ऑड्स निकल कर वोटिंग में हिस्सा लिया। लेकिन साथ ही वो ये भी समझ रहे हैं कि Pakistan के इलेक्शन कमीशन में एक निज़ाम मौजूद है इंतखाबी धांधलियों की तहकीकात के लिए, तो वो करेगा। उनको लगता है कि Pakistan का इलेक्शन कमीशन जो है वो इतना मजबूत इंडिपेंडेंट इदारा है कि वो ये सारा कुछ कर लेगा। बहरहाल इस मामले पर अब अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में इतने ज़ोर शोर से जो आवाज़ उठी है ये शायद इतनी आसानी से दबे ना। दूसरी तरफ Imran Khan ने Pakistan के पे आ जाइए ज़रा, तो Imran Khan ने सुप्रीम कोर्ट में आज ही इंतखाबी धांधली के ख़िलाफ़ रुजू कर लिया है और एक अपील सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल कर दी है जिसमें ये मुतालबा किया गया है कि गैर जानिबदार जो जजेस हैं या गैर मुतासिब जजेस जो हैं उनके ऊपर जो हाजिर सर्विस हैं उन पर मुश्तमिल एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब वो किन को समझ रहे हैं जानिबदार, किन को नहीं समझ रहे, ये एक अलग बहस है, हम उसमें नहीं पड़ते, ये उनका मामला है। लेकिन वो ये कहते हैं कि एक जुडिशल कमीशन कायम किया जाए जो इंतखाबी धांधली की शिकायत का ऑडिट करे या जो फॉर्म 45 वर्सेस फॉर्म 47 है उनका जायज़ा लेके ये तय करे कि कहाँ पर इंतखाबी धांधली हुई है। और जब तक इसका ऑडिट मुकम्मल नहीं हो जाता या रिपोर्ट मंज़र आम पे नहीं आ जाती तो मरकज़ और सूबों में तश्कील दी जाने वाली हुकूमतों को काम से रोका जाए। तो ये Imran Khan का आज कहना है अपने इस अपील में। आज जब जेल में उनसे कुछ सहाफ़ियों ने मुलाकात की तो उनका ये कहना था कि ये हुकूमत पाँच से छः महीने से ज़्यादा नहीं चल सकती, ये सेटअप नहीं चल सकता। और वो ये कहते हैं कि मैं मेंटली रेडी हूँ चार से पाँच महीने अगर मुझे और भी जेल में रहना पड़े तो मैं रहने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये सेटअप इससे ज़्यादा नहीं चलेगा क्योंकि धांधली के मामलात और ये सारा जो कुछ भी इस वक्त सेटअप चल रहा है ये झूठ के ऊपर कायम सेटअप है जो ज़्यादा लंबा नहीं ठहर सकता। ये Imran Khan साहब का मौक़िफ़ है। फिर आ जाइए अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ, यानी सुप्रीम कोर्ट कब इस मामला को टेकअप करेगी वो तो बाद की बात है, लेकिन जो आज का मामला टेकअप हुआ वो था नौ मई के पाँच मुलजमान की ज़मानत के हवाले से, और उसमें जो रिमार्क्स सामने आए, जैसे Donald Lu ने कहा ना कि सियासी रैलियों की इजाज़त नहीं थी लोगों को और रिस्ट्रिक्शंस रहीं, तो आज अदालत के जो ऑब्जर्वेशन या जो रिमार्क्स हैं ख़ास तौर पर जस्टिस जमाल मंदोखेल के, उन्होंने पांच मुलजमान की ज़मानत मंजूर की है, लेकिन उसमें जो कहा गया, मतलब पंजाब हुकूमत के जो वकील आए हुए थे कि जनाब इनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये कोई पेट्रोल बम बना रहे थे या दहशत गर्दी के मामलात में मुलव्विस रहे हैं, तो जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ये पूछा कि एक हेड कांस्टेबल अगर कह दे कि जनाब ये सारे गद्दार हैं या मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म गद्दार है, तो क्या एक हेड कांस्टेबल के कहने पर हम ये मान लें कि साबका वज़ीर आज़म गद्दार हैं? फिर उन्होंने कहा कि कोई खुदा का खौफ करें, ये आप किस तरफ जा रहे हैं मामला, आपको पता है कि दहशत गर्दी क्या होती है? फिर उन्होंने मिसालें दे के बताया कि ये होते हैं दहशत गर्दी के वाक़यात और इसमें लगती है दहशत गर्दी की दिफ़ात, लेकिन जो आपने लगाई है सारी, आप बाकी दहशत गर्द असल दहशत गर्दों को छोड़ के तो आप निकल पड़े हैं सियासी रैलियाँ करने वालों के पीछे। तो उन्होंने कहा क्या सियासी रैली करना जो है वो दहशत गर्दी है? तो उन्होंने काफ़ी मतलब बरहमी का इजहार भी किया नाकिस तफ्तीश के ऊपर कि आपने जनाब आपके पास सबूत क्या है, क्या आपके पास एविडेंस है? तो वो पंजाब हुकूमत के जो वकील थे वो बता रहे थे कि जनाब कोई सीसीटीवी फुटेज जो है वो ज़ाया कर दी गई या लोगों ने कैमरे तोड़ दिए। तो अदालत ने कहा इसका मतलब है आपके पास तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, कोई आपके पास सबूत नहीं है। तो फिर उन्होंने कहा कि जो पेट्रोल बम बनाने का आपने इल्ज़ाम लगाया कि किसी ने पेट्रोल बम बनाया, तो वो आपने कोई तफ्तीश की कि वो कहाँ पर बन रहे थे, कहाँ से आ रहे थे, क्या था? तो उस पर उन्होंने कहा कि हमारे पास इसके हवाले से अभी मालूमात नहीं है। तो उसकी बिना पर, नाकिस तफ्तीश की बिना पर अदालत ने ये मुलजमान की ज़मानत मंजूर की है। तो ये आज की सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई थी। अब दो ख़बरें और हैं। Imran Khan की दो मज़ीद केसेस में आज बरियत हो गई है। यही तोड़ फोड़ के मुकदमात, इसी किस्म के मुकदमात जो बनाए गए ना जल्दबाजी में, जनाब Imran Khan ने कोई तकरीर कर दिया तो दहशत गर्दी का मुकदमा हो गया, Imran Khan घर से बाहर निकल आए तो उनकी इमा के ऊपर ये होने वाला था तो उसके ऊपर दहशत गर्दी के मुकदमात ऐसे चले हैं कि ना पूछे आप। तो उसी किस्म के जो कायम मुकदमा थे, लॉन्ग मार्च जो Imran Khan ने किया उसके ऊपर 25 मई वाला था गालबन, तो उसके ऊपर उनके ऊपर कई मुकदमा दर्ज हुए थे। तो आज उन दो मुकदमात में भी उनको बरी कर दिया गया है। कल दो मुकदमात में उनको बरी किया गया था, आज मज़ीद दो मुकदमात में उनके ख़िलाफ़ अदम सबूत और अदम शवाहिद की बिना पर उन्हें इन केसेस से बरी किया गया है। फिर अली अमीन गंडापुर के ऊपर एक आपको पता है नाअहली की तलवार लटक रही है, लटक रही थी या अभी भी आप कह सकते हैं इलेक्शन कमीशन ने उनके ख़िलाफ़ किसी दरख्वास्त को सुनने के लिए मंजूर किया था। तो पेशावर हाई कोर्ट ने आज अली अमीन गंडापुर के हवाले से ये फ़ैसला दिया है और इलेक्शन कमीशन को उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई से रोक दिया है, यानी वो जो कार्रवाई होने जा रही थी उसको मुअत्तल कर दिया है। तो फ़िलहाल ये अली अमीन गंडापुर के लिए एक रिलीफ है, लेकिन जो दो अप्रैल को उन्हें गिरफ़्तार करके पेश करने का कहा गया है वो तलवार अभी भी लटक रही है, लेकिन मुझे लगता है कि वो गिरफ़्तारी के बगैर ही शायद सरेंडर करें या पेश हों। सेनेट इंतखाबात के मामले पर कागजात नामजदगी मुस्तरद होने का सिलसिला जारी रहा। सेनेट के लिए जो पी टी आई के उम्मीदवार थे, मतलब खैबर पख्तूनख्वा से कोई सत्रह के करीब और पंजाब से कोई बारह के करीब गालबन या पाँच के करीब है, जितने भी हैं वो कागजात, हाँ पाँच के करीब हैं, वो कागजात मुस्तरद हो गए। मुराद सईद के कागजात मुस्तरद हुए, जुल्फ़ी बुखारी के, सनम जावेद के, फिर आज़म सवाती के और बहुत सारे लोग हैं जो ऐवान का पहले हिस्सा थे, आज उन उनकी कोई जायदादें निकल आई है। वो सैनेटर फैसल जावेद भी शायद बता रहे थे कि उनके नाम कोई ऐसी जायदाद डाल दी जो वो ऑन ही नहीं करते। जुल्फ़ी बुखारी जिन जिन्होंने बरतानवी शहरियत छोड़ दिया, उनके ज़िम्मे ज़बरदस्ती लगाई हुई है कि नहीं आप अभी भी बरतानवी शहरी हैं तो आप हिस्सा नहीं ले सकते, और जो Pakistan का शहरी नहीं था उसको शहरियत दे के Pakistan का वज़ीर ख़जाना बनाया गया। तो इस तरह से मामला चल रहे हैं। खैर अभी तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।